GAUTAM BUDH NAGAR जनपद के सभी सम्मानित नागरिकगण, जैसा आप अवगत हैं कि कोरोना से जंग अभी जारी है। कोरोना से इस जंग को जीतने के लिए ये आवश्यक है कि सभी सम्मानित नागरिकगण कुछ नियमों का सख्ती से पालन करें। चूँकि इस समय लॉकडाउन धीरे-धीरे सरकार द्वारा समाप्त किया जा रहा है और हम अनलॉक की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, ऐसे में इन सावधानियों को और भी अधिक सख्ती से पालन किए जाने की आवश्यकता है। नंबर एक, जहाँ तक संभव हो अपने घर पर बने रहें, घर से बाहर तभी निकलें जब अति आवश्यक हो। नंबर दो, घर से बाहर निकलते समय अपने चेहरे को, अपने मुंह, नाक और चेहरे को मास्क से ढकें। अगर आपके पास मास्क नहीं है तो कोई भी अंगोछा या किसी भी वस्त्र से अपना मुंह ढककर ही बाहर निकलें। बहुत सारे देशों ने केवल 100% मास्क पहनकर ही कोरोना जैसी इस भयंकर महामारी पर काबू पा लिया है और वहाँ पर कोरोना महामारी लगभग समाप्त हो चुकी है। अतः ये बहुत आवश्यक है कि हर समय मास्क लगाए रखें और घर के अंदर भी यदि दो व्यक्ति एक कमरे में हैं तो उस समय भी मास्क लगाकर बैठने की सलाह दी जाती है। कहा जाता है कि यदि दो व्यक्ति मास्क लगाकर अब आसपास हैं तो भी कोरोना के संक्रमण के फैलने की जो प्रोबेबिलिटी है, जो संभावना है, वो अत्यंत न्यूनतम हो जाती है। इसलिए मास्क लगाना सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। तीसरा, सोशल डिस्टेंसिंग, हर समय दो गज की दूरी बनाए रखें। हम लोगों ने देखा है कि लोग दुकान पर कुछ खरीदते समय या कई बार सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हैं, परंतु चलते समय, घर से बाहर निकलते समय, बाजार में चलते समय वो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करते हैं। कोरोना नामक इस महामारी ने हमें ये अवसर दिया है कि हम कुछ नई आदतें सीखें जो भविष्य में सबका भला करेंगी, और उसमें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना एक बहुत महत्वपूर्ण सीख है। कृपया करके हर समय, चलते समय, बैठते समय, खेलते समय, बाजार में खरीदारी करते समय, अपने दफ्तर में काम करते समय, यहाँ तक कि अपने घर में भी दो गज की दूरी अपने नज़दीकी व्यक्ति से हमेशा बनाए रखें।
बार बार हाथ धोना ये एक बहुत अच्छी आदत है। यदि आपको पता हो, कोरोना सबसे अधिक उस समय फैलता है जब हम अपने संक्रमित हाथ को अपने नाक, मुंह या आंख या चेहरे पर टच करते हैं। इसलिए यदि हम हाथ को बार बार धो लें, हाथ को साबुन से या किसी अच्छे सैनिटाइज़र से 20 सेकंड से ज़्यादा रगड़ रगड़ कर चारों तरफ अच्छी तरह से धोएं, तो ये जो कोरोना वायरस आपके हाथ पर हैं उनका नाश हो जाता है। इसलिए ये भी ज़रूरी है कि बार बार हाथ धोने की, साबुन से या किसी अच्छे सैनिटाइज़र से हाथ धोने की आदत ज़रूर डालें। आखिर में यदि किसी भी व्यक्ति को किसी प्रकार की कोई शिकायत है जिसमें बुखार चढ़ना, खांसी आना या सांस फूलना, उसको तत्काल ही डॉक्टर से संपर्क करके कोविड टेस्ट करा लेना चाहिए ताकि इसकी कोविड की संभावना को, कोरोना की संभावना को समाप्त किया जा सके। आपको पता है कि अर्ली डिटेक्शन, कोरोना का जल्दी से जल्दी पता करना एक बहुत सहायता करता है डॉक्टर को आपका इलाज करने में। यदि कोरोना के किसी व्यक्ति के में लक्षण पाए जाते हैं और टेस्ट करने में देरी की जाती है तो ऐसे में खतरा बढ़ जाता है। वो व्यक्ति कई बार गंभीर श्रेणी की हालत में पहुंच जाता है और वहाँ पर यहाँ तक कि उसको वेंटिलेटर पर डालना पड़ता है। इसलिए अर्ली डिटेक्शन बहुत ज़रूरी है। किसी प्रकार का लक्षण दिखाई देने पर तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें, ये बहुत ज़रूरी है। एक और कैटेगरी है, उस श्रेणी के लोगों का विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। ऐसे व्यक्ति जो 60 साल की उम्र से ज़्यादा हैं, हमारे सीनियर सिटीजन्स, ऐसे व्यक्ति जिनको कोमॉर्बिडिटी है, अर्थात कोई अन्य बीमारी है जिसमें बीपी, शुगर, डायलिसिस, किडनी की कोई बीमारी, लीवर की बीमारी, कैंसर जैसी बीमारी, उनका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कोरोना ऐसे व्यक्तियों को अधिक अटैक करता है। उनका विशेष ध्यान रखें। रोजाना ऐसे व्यक्तियों के घर पर टेम्परेचर मेजर किया जाए, यदि संभव हो उनका पल्स ऑक्सीमीटर के तरह के थ्रू ऑक्सीजन सेचुरेशन लेवल भी नापा जाए और ऑक्सीजन सेचुरेशन लेवल यदि 94 से कम जाता है तो तत्काल डॉक्टर से संपर्क करने की ज़रूरत है। मेरा आखिर में इस ज़िले के सभी नागरिकों से अनुरोध है कि इन यदि आप ऐसी सावधानियां बरतेंगे तो निश्चित तौर पर कोरोना से जंग लड़ने में हम सबको बहुत मदद मिलेगी और बहुत जल्दी हम कोरोना से ये जंग जीत पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।